जोधपुर में रविवार को एक 9 साल का मासूम चाइनीज मांझे की चपेट में आ गया। इस चलते उसका गला कट गया और वो बुरी तरीके से घायल हो गया। उसे करीब 20 से 22 टाके लगवाने पड़े। इसके अलावा उसके हाथ पर भी कई कट के निशान नजर आए। सोमवार को उसके पिता ने पुलिस को इस मामले की रिपोर्ट भी दर्ज कराई है। मकराना मोहल्ला निवासी मोहित सोलंकी रविवार को अपने बेटे कुंज और भतीजे के साथ बाइक पर किला रोड पर घूमने जा रहे थे। इस दौरान राव जोधा पार्क के पास अचानक मांझे की डोर कुंज के गले में अटक गई। इसे देखते हुए बाइक को रोका गया, लेकिन तब तक बच्चे के गले से खून बहने लगा था। वहीं मोहित सोलंकी ने बताया कि बच्चे को बचाने के लिए उन्होंने मांझे को खींचा तो इस दौरान उनके भी हाथों में कट आ गया। वहां बहुत सारे लोग पतंगबाजी कर रहे थे, लेकिन फिर भी कोई मदद के लिए नहीं आया। एक राहगीर की मदद से तुरंत बेटे को लेकर पाटवा अस्पताल पहुंचाया गया। वहां डॉक्टर उसका इलाज नहीं कर पाए, जहां उसे मथुरा दास माथुर अस्पताल में रेफर किया गया है, जहां उसके गले में 20 से 22 टाके लगवाए गए, लेकिन गला कट जाने से बच्चा सही तरीके से बोल नहीं पा रहा है। मोहित सोलंकी ने बताया कि उन्होंने इस घटना की सूरसागर थाने में रिपोर्ट भी दर्ज कराई है। रक्षाबंधन के अवसर पर जोधपुर में पतंगबाजी होती है। ऐसे में पुलिस कमिश्नर ने 17 अगस्त को ही यह आदेश जारी कर दिया था। उन्होंने चाइनीज मांझे के इस्तेमाल पर रोक लगा दिया था। इसके अलावा कमिश्नर ने अपने आदेश में सुबह और शाम 2 घंटे तक पतंगबाजी पर प्रतिबंध लगाया था, ताकि पक्षियों को कोई नुकसान ना हो। पुलिस कमिश्नर ने यह रोक 18 अगस्त से 1 सितंबर तक लगाई है, लेकिन इस आदेश के अगले दिन ही यह हादसा हो गया।